Hello friends, how are you all. तो आप सभी का आज के निफ्टी और banknifty के एनालिसिस सेशन में बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम कल यानी कि मंडे के लिए क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए हमारी, बाजार क्या लग रहा है, क्योंकि कुछ लोगों का मानना है कि जिस तरीके से केसेस बढ़ रहे हैं और मेडिकल इमरजेंसी वगैरह है, हम वापस नीचे जाएंगे। कुछ लोग कह रहे हैं कि जो अच्छी खबरें आ रही हैं वो इस बाजार को ऊपर लेके जाएंगी। और तीसरी बात है कि हम ये मई का महीना भी अप्रैल, अप्रैल जैसा निकाल देंगे और इसी साइडवेज RANGE में आ, हिलते डुलते निफ्टी इसी RANGE में रहेगी। तो ये तीन पॉसिबिलिटीज होती है किसी भी मार्केट में, इधर it will be up trending, इधर it will be down trending, या फिर वो साइडवेज रहेगा। अब हमें निफ्टी और banknifty के लिए क्या लग रहा है आने वाले हफ्ते के लिए भी और स्पेशली कल के लिए, मंडे के लिए। तो साइकोलॉजी आप सभी जानते हैं, न्यूज़ में कुछ खास नहीं है, कुछ नया नहीं है। आ, विशेष हम आज जो बात करेंगे वो अपने चार्ट्स पे चलेंगे, चार्ट का एनालिसिस करेंगे, क्योंकि आ, जिस तरीके से बाजार कंसोलिडेट हुई है लास्ट वीक, हमने देखा प्रीमियम्स बहुत डिटोरिएट हुई हैं, प्रीमियम्स बहुत गली हैं, लेकिन ये भी एक, एक साइकिल है। प्रीमियम्स का एक्सपेंशन होता है, प्रीमियम नॉर्मल होती है, एक टाइम पे प्रीमियम्स कॉन्ट्रैक्ट भी होती हैं, ज़्यादा डिप्लीशन होता है और फिर एक्सपेंशन शुरू होता है जब बाजार डायरेक्शन लेती है, ट्रेंड पकड़ती है। तो अब आने वाले दिनों में प्रीमियम श्रिंक हो रही है, विक्स हर दिन तीन परसेंट, चार परसेंट, पाँच परसेंट गिर रहा है। तो बाजार जाएगा तो सही, अब ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा वो बात हमको कौन बताएगा, चार्ट्स और मैं Kirti Agrawal your trading guide. तो ये बातें, चलिए अब हम चार्ट्स पे चलते हैं और ओवरऑल प्राइस बिहेवियर को समझने की कोशिश करते हैं कि किस तरीके से हमको प्राइस लग रही है। ये हमारा सीपीआर सेटअप है, निफ्टी, निफ्टी, निफ्टी लगा लेते हैं, ये निफ्टी है और इस तरीके से कुछ निफ्टी की वीकली क्लोजिंग हुई है। तो अगर आप निफ्टी को देखेंगे तो निफ्टी बिल्कुल ही साइडवेज रही है। कैन यू सी दिस? इतनी ज्यादा साइडवेज और इसी जोन में रही है, वन टू वन टू वन, इसी तरीके से जिगजैग जिगजैग करके निफ्टी लगातार नीचे गिरती रही है। तो कुछ, कुछ इस तरीके से निफ्टी गिरी है। अब ये पहला हफ्ता है जब निफ्टी में एक अच्छी ग्रीन कैंडल बनी, थोड़ा ऊपर निफ्टी गई है। इसी चार्ट को अगर हम डेली में देखें तो कुछ इस तरीके का निफ्टी का स्ट्रक्चर है। 15,400 का जो हमारा हाई लगा था, ये वाला हमारा हाई था 431 का, लो हमने लगाया है 151 का। इसके बाद अगर हम इस पूरी दूरी का देखें तो लगभग हम 50% रिट्रेस किए और उसके बाद अभी हम लगभग 50% के आसपास ही ट्रेड कर रहे हैं। तो एक जो संभावना है कि ये जो शुरुआत हुई है निफ्टी में, let me explain you this price action क्या कहता है। देखिए, अगर आपका एनालिसिस सही है, अगर आपकी स्टडीज सही है, तो चार्ट विल फॉलो इट। हमेशा ये बात समझिए, अगर आपका एनालिसिस सही है, आपकी अंडरस्टैंडिंग बाजार को लेके सही है, तो प्राइस उसको फॉलो करेगी, कोई ना कोई न्यूज़ ट्रिगर बनेगा और वो जो आपका डायरेक्शन है, वो जो आपकी एनालिसिस है चार्ट को लेके, प्राइस एक्शन को लेके, वो काम करेगी। तो अगर प्राइस सेटअप के हिसाब से हमें बुलिशनेस लग रही है तो कोई ना कोई न्यूज़ और आएगी और उसके ऊपर जाने के का, के कारण का कारण बनेगी। अगर वो नेगेटिव है तो कुछ ऐसी नेगेटिव न्यूज़ आएंगी जो मार्केट में ब्रेकडाउन्स देंगे। तो एक किसी बड़े अच्छे ट्रेडर ने कहा कि if your analysis is right, news will follow it. तो there are two ways to do this, इधर you follow the news और you follow the charts and let the news follow you. Choice is yours. Getting it guys? तो बेहतर ये होगा और बेहतरीन यही होगा कि हम चार्ट को फॉलो करें और न्यूज़ हमको फॉलो करेंगी। ठीक बात है। Okay, let's go back to the charts now. और अब यहाँ पे ये जो शुरुआत हुई थी निफ्टी की, तो ये एक पहले यहाँ तक गई, फिर इसका ये करेक्शन है। अगर हम ये देखें तो ये sixty two point, sixty two percent यानी जो गोल्डन रिट्रेसमेंट लेवल है वहां तक इसने रिट्रेसमेंट किया। ये यहाँ से ऊपर गई और उसके बाद ये इसका रिट्रेसमेंट लेवल है। Now this is your new swing bottom. क्या है ये? हमारा नया स्विंग बॉटम है। तो अब जो भी बुलिश है बाजार में, ठीक बात है ना, बुलिश है, उनका जो स्टॉप लॉस है वो यहाँ पे शिफ्ट हो गया। यानी अगर हम लॉन्ग हैं तो now our stop loss is around 500। तो right now we are trading at 14,823, almost 800, and our stop loss is at 500। यानी जो स्विंग ट्रेडर्स हैं they have this 300 points of trailing stop loss. ये हमारा प्राइस का कंक्लूजन हो गया। दूसरी बात, अगर हम इसी चीज में प्राइस का प्रोजेक्शन देखें तो this is 1, this is 2 and this is 3। अब अगर ये लो यानी 14,500 का लो नहीं करता है तो फिर निफ्टी पहले 14,900 पे जाके अटकेगी। ये जो इसका प्रिय जोन है जहां बार-बार अटक रही है जाके, इस जोन में जाके पहले ये अटकेगी और उसके बाद एक बार जब ये जोन यानी 15,000 मोटा मोटी पकड़ लीजिए, अगर 15,000 को ये ब्रेक करती है तो नेक्स्ट जंक्शन जो है, नेक्स्ट स्टॉपेज जो है निफ्टी का, दैट इज अराउंड 15,300। अब ऐसा होता है ना, जब ये, ये जो मूव आती है ना, ये वाली जो मूव है, this is a lacklustre move, this is slow move. कैसी मूव है? स्लो मूव है। लेकिन इस लेवल के बाद ये जो लाइन है ना काली रंग की, इस लाइन के बाद ये जो मूव आएगी दिस विल बी फास्ट। क्यों? क्योंकि ये फाइनल ब्रेकआउट होगा फिर।
तो ये जो मूव आएगी, ये जो 300 पॉइंट की रैली आएगी, ये बहुत फास्ट आएगी। समझ में आई है ये बात आप सभी को? ठीक बात है। तो ये बात हो गई निफ्टी में ब्रेकआउट वाले रीजन की। फिर अगर बेरिशनेस जो होगी वो 14,500 के नीचे होगी। 14,500 जब तक इंटैक्ट है तब तक निफ्टी में कोई भी दिक्कत नहीं है। इफ इन केस अगर 14,500 ब्रेक होता है निफ्टी में तो फिर ये निफ्टी 14,000 का जो हमारा टारगेट बचा हुआ है उन टारगेट्स तक फिर ये जाएगी और हमें फिर वो एक अलग ही एनालिसिस बनेगा, फिर उसको आगे देखेंगे। फिलहाल 14,500 का जो लेवल है उसको याद रखिए, बाकी सारी चीज़ें आसान हो जाएंगी। दूसरा हम banknifty को देख लेते हैं। banknifty में आ, ये हमारी banknifty है। banknifty ओवरसोल्ड थी और धीरे धीरे चलना शुरू किया। ये जो इसने मूव लगाई है ना, इसका अगर आप रिट्रेसमेंट देखेंगे तो 50% रिट्रेसमेंट फिर नीचे आई, फिर 62 को करके फिर ऊपर गई है। तो अगर हम पूरी मूव के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो ये ऊपर में एक बार इस जोन तक 35,000, ये जो 62% का इसका जोन आ रहा है ना, आप सभी देख रहे होंगे। लेट्स अंडरस्टैंड द लॉजिक्स. ये जो इसका गोल्डन रिट्रेसमेंट लेवल है, ठीक बात है ना, ये रिट्रेसमेंट लेवल आ रहा है 34,918, यानी ऑलमोस्ट अगर हम मान लें तो 35 के 35,000 तो ये जाएगी यहाँ से, अपना गोल्डन रिट्रेसमेंट जोन तो पूरा करेगी। उसके बाद क्या बनती है परिस्थिति वो देखेंगे। फिलहाल 2000 पॉइंट की मूव निफ्टी बैंक में एक्सपेक्टेड है। अर्लियर हाई इसका चौंतीस दो सौ सत्तासी का है, चौंतीस हजार टू एटी सेवन का। इसके ऊपर जाके इसने 35,000 का एक नया हाई बनाना चाहिए। फिर आगे की कहानी आगे से आगे देखेंगे, ठीक है। फिलहाल जो सेटअप है, जो चीजें हैं वो इसी प्रकार है निफ्टी बैंक में, है ना। तो ये निफ्टी बैंक और निफ्टी की डिटेल्ड एनालिसिस हो गई, चार्ट एनालिसिस हो गई, हमारे लेवल्स हो गए जहां से बुलिशनेस है, जहां से बियरिशनेस है। इंट्राडे के सभी लेवल्स आपको आ, कल फ्री टेलीग्राम चैनल पे सुबह मिल ही जाएंगे। उसके, उसको ज्वाइन करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। आप में से जो भी ट्रेडर्स हमारे पेड टेलीग्राम चैनल या हमारे ऑनलाइन कोर्सेज को ज्वाइन करना चाहते हैं वो हमें इस नंबर पे nine one seven double one double six double four five पे कॉल या व्हाट्सएप करें। तो ये कंप्लीट चार्ट एनालिसिस था, हमने चार्ट का एनालिसिस किया। Let the news follow us. Yes, तो आज के वीडियो में इतना ही, कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू।